अस्सलाम वालेकुम एस्पिरेंट्स, welcome back. सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSS 2021 Islamic Studies के MCQs के सॉल्यूशन की। तो आए स्टार्ट करते हैं। The very first one is which namaz is offered for rain, यानी कौन सी नमाज है जो बारिश के लिए पढ़ी जाती है। नेक्स्ट जाने से पहले मैं यहाँ पे दोबारा आप लोगों को रिमाइंड करवाती चलूँ कि ऐसे ही MCQs यानी नवाफिल नमाज़ों के बारे में पहले दो पेपर्स में आ चुकी हूँ, ये तीसरी दफ़ा आ रहा है, तो इसलिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। MCQs के पॉइंट ऑफ व्यू से ये लाजमी कर लीजिएगा। चलें खैर देखते हैं। ऑप्शंस are नमाज इस्तिस्का, नमाज खिसोफ, नमाज खौफ या नन ऑफ these. तो नमाज इस्तिस्का is the right answer. Next one is how many times Holy Prophet peace be upon him performed Umrah in his life? यानी how many times, कितनी दफ़ा Holy Prophet हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने performed Umrah, उम्रा अदा किया in his life, अपनी ज़िंदगी में। 2 times, 4 times, 5 times या 6 times। तो 4 times is the right answer और ये MCQ भी रिपीट हुआ है। Next, in which battle of, यानी कौन सी जंग में Prophet Muhammad peace be upon him हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सेलेक्टेड यानी उन्होंने चुना 50 स्किलफुल आर्कर्स, 50 बहुत ही हुनरमंद आर्कर्स यानी तीरंदाज को to stay on a mountain side, कि वो पहाड़ी जो साइड है, पहाड़ी तरफ वो रहें। ऑप्शंस आर ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा खंदक या नन ऑफ these. तो ग़ज़वा उहद is the right answer. Foster sister of Prophet Muhammad peace be upon him. Foster sister कौन सी होती है? रज़ाई बहन। और किसकी? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ऑप्शंस आर हज़रत शीमा, हज़रत सलमा, हज़रत रुकैया या नन ऑफ these. तो हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा is the right answer. Share of wife in inheritance if no children. Share of wife यानी बीवी का हिस्सा इन इनहेरिटेंस यानी वरासत में if no children अगर कोई बच्चा ना हो तब कितना हिस्सा होगा। नेक्स्ट जाने से पहले यहाँ पे भी आप लोगों को रिमाइंडर दे दूँ कि ये MCQ भी पहले ऐसा ही MCQ 2-3 पेपर्स में आ चुका है 2016 के बाद भी, तो काइंडली ये वाला जो टॉपिक है इनहेरिटेंस का ये भी ऑप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से लाजमी कर लीजिएगा। सो ऑप्शंस आर 1/6, 1/3, 1/4 या नन ऑफ these. तो 1/4 यानी चौथा हिस्सा is the right answer.
Next, Ibrahim was the third son of Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी इब्राहीम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तीसरा बेटा था। What is the name of his wife? Sorry, what is the name of his mother? यानी उनकी माँ का नाम क्या है? यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी बीवी थी जिनमें से हज़रत इब्राहीम की पैदाइश हुई थी? सो ऑप्शंस आर हज़रत सुवैबा, मारिया अल कितबिया किब्तिया सॉरी एंड हज़रत रुकैया या नन ऑफ दीज. तो Maria al Qibtiyya is the right answer. In which Surah Haq Mehr is mentioned? कौन सी सूरत में हक मेहर का जिक्र किया गया है? ऑप्शंस आर सूरा अल बकरा, सूरह यासीन, सूरह निसा या नन ऑफ दीज. तो सूरह या निसा is the right answer. The master of Hazrat Bilal during embracing Islam was, the master यानी मालिक, ठीक है, ऑफ हज़रत बिलाल, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मालिक कौन थे ड्यूरिंग, किसके दौरान, एम्ब्रेसिंग इस्लाम वाज, यानी जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया उस वक्त की बात कह रही हैं। ऑप्शंस आर अबू जहल, उमैया बिन हर्ब, उकबा बिन अबी अल मुईत, उमैया बिन खलफ। So Umayya bin Khalaf is the right answer. Battle of Hunain was fought against, यानी जो जंग हुनैन थी वो किसके खिलाफ लड़ी गई थी? हवाज़ीन, कुरैश, औस या नन ऑफ दीज. तो Hawazin is the right answer. Type of इजमा, यानी इजमा की वो किस्म, इन विच जिसमें सम मुज्तहिद, कुछ मुज्तहिद को वन और मोर, एक, एक या एक से ज़्यादा हो सकते हैं, गिव अ लीगल, उनको कानूनी हक दिया जाता है, and the rest of them, और बाकी जितने भी हैं, आर इन्फॉर्म्ड, और उनको मतलब जस्ट बता दिया जाता है, इन्फॉर्म किया जाता है ऑफ दिस ओपिनियन, इस ओपिनियन के बारे में, ठीक है, इस सोच के बारे में, एंड दे कीप साइलेंट, और फिर वो खामोश रहते हैं। ऑप्शंस आर इजमा अल उम्मा, इजमा अल आमा, साइलेंट और टैसिट इजमा या नन ऑफ दीज. तो साइलेंट और tacit इजमा is the right answer. And the last which I found is who serves Holy Prophet peace be upon him for 10 years, यानी हु सर्व्स, किसने खिदमत की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फॉर 10 इयर्स, 10 साल। ऑप्शंस आर हज़रत अली, हज़रत अनस, हज़रत उस्मान या none of these. So Hazrat Anas रज़ियल्लाहु ताला अन्हु is the right answer. That's it. Thank you.